फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की। suzlon energy के लिए आज का दिन बहुत ही बड़ा दिन है, यानी जो अनाउंसमेंट हुई है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण की तरफ से रिन्यूएबल एनर्जी के बिजनेस के लिए, वो बहुत ही शानदार है। क्या है अनाउंसमेंट, क्या क्या मिलने वाला है इस सेक्टर को, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या अब आने वाले समय में suzlon energy क्या एक बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक साबित हो सकता है, जिस तरह से मजबूती से suzlon energy आगे बढ़ रहा है, क्या आने वाले समय में ये हमें अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। सबसे बड़ी बात यह है कि आज के कारोबार में बहुत ही बड़ी बड़ी यानी करोड़ों के शेयरों की डील हुई है और इन डील के माध्यम से लेन देन जो हुआ है उसने सबको चौंका दिया है। तो इनको भी, डील को भी हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या है बजट की मुख्य बातें जिसमें इस सेक्टर को बेनिफिट मिल सकता है, तो डबल धमाका है, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ ऊर्जा ग्लोबल में लोअर सर्किट का दौर अभी भी जारी है, कहाँ पे जाके रुकेगा, क्या वाकई में यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा, तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 12.50 पर, 11.55 की लो भी बनाई और अंत में जो क्लोजिंग है वो 12.30 पर है, यानी 2.93% अप पर क्लोजिंग दिया। बहुत ही शानदार तेजी बनी, यानी काफ़ी अच्छी अप डाउन हुई। आप देख लो आज 11.5 का लो भी बना और 12.5 का हाई भी बना। एक रुपये का बड़ा अप डाउन देखने को मिला छोटे पेनी स्टॉक में। इसकी परफॉर्मेंस को अगर हम देखें तो 17 दिसंबर को इसकी प्राइस मात्र 6.80 थी, तो आप देख लो करीब दुगना हो चुका है अपनी इस प्राइस से, काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुका है स्टॉक। इसके वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में five crore eighty two lakh seventy thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने two crore eighty lakh thirty four thousand की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का percentage forty eight point one one percent है। बात एनएसई की करें तो करीब twenty crore ninety five lakh four thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने सेवन करोड़ सिक्सटी एट लाख की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का percentage thirty six point six six percent है। अगर इसके वॉल्यूम को हम एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 9 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, कल इसका 2 करोड़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज 29 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ। तो पूरे महीने में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आज हुआ है, ज़बरदस्त वॉल्यूम है। अगर वॉल्यूम के मामले में देखें तो स्टॉक बहुत मजबूती से आगे बढ़ते हुए आज नंबर 2 पे था पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में। 4.40 इसका 52 वीक का लो है, 13.10 52 वीक का ये फिलहाल स्टॉक 12.30 पर है, तो ऊपर के लेवल से करेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आज जो तेजी बनी इसके पीछे वजह है पीएलआई स्कीम के तहत सरकार की तरफ से एक बड़े फंड के अनाउंसमेंट किया गया है सोलर इक्विपमेंट के लिए और सोलर एनर्जी के कारोबार के लिए।
और इस अनाउंसमेंट के बाद यहाँ पे सारे के सारे पावर सेक्टर के शेयर जो ग्रीन एनर्जी से संबंधित है उस पर अच्छी खासी तेजी बनी। तो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने अब एक नया और फंड 19,500 करोड़ रुपए का, यानी 19,500 करोड़ रुपया पीएलआई स्कीम के तहत और दिया जाएगा इस सेक्टर को। ये इस बजट में घोषणा हुई। ऑलरेडी आपको पता ही होगा पीएलआई स्कीम पार्ट टू भी लॉन्च की गई थी, यानी दो बार ऑलरेडी इस स्कीम में बेनिफिट मिला इन कंपनियों को। अब 19,500 करोड़ रुपये और नई अमाउंट इनको दी जाएगी, यानी इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा तेजी आएगी। और जैसी कि हमने संभावना व्यक्त की थी बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे बूस्ट दिया गया है इस सेक्टर को। तो ये इसीलिए है क्योंकि सरकार ने ठान दिया कि 2030 तक 50% जितना भी बिजली का उत्पादन होगा वो ग्रीन एनर्जी के माध्यम से होगा, और इसीलिए लगातार सरकार इसको राहत दे रही है सेक्टर को। तो ये बहुत ही बड़ी पॉजिटिव खबर है। दूसरी तरफ साथ में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने पावर सेक्टर के लिए यानी हाइड्रो पावर के लिए और साथ में सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए 1400 करोड़ रुपीस की एक दूसरी और अमाउंट मिलने वाली है इस सेक्टर को। यानी इस अमाउंट के माध्यम से करीब 123 मेगावाट हाइड्रो प्रोजेक्ट आगे बढ़ेंगे और साथ में 27 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट के लिए इस्तेमाल की जाएगी। तो ये अलग से एक और अमाउंट की भी इन्होंने घोषणा की है। तो लगातार बहुत सारी पॉजिटिव बातें निकल कर आई है इस बजट में इस पावर सेक्टर के लिए। अब आज जो है सबसे बड़ी बात है, बहुत बड़ी बड़ी डील हुई है और इसके माध्यम से यहाँ पे हमें बड़ी खरीदारी और बिकवाली होती हुई दिखाई दी है। तो शुरुआत हुई थी सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर, जहाँ पे करीब ट्वेल्व पॉइंट फोर फाइव की प्राइस से two crore sixty seven lakh thirty five thousand की एक बहुत बड़ी डील हुई। उसके बाद में उसी समय यानी नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट फोर नाइन की प्राइस से करीब forty eight lakh eleven thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई। उसके बाद में फिर नौ बजकर छब्बीस मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव थ्री की प्राइस से करीब फिफ्टी लाख शेयरों की बड़ी डील हुई। और उसके बाद में फिर नौ बजकर उनतीस मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से करीब यहाँ पे two crore forty three lakh शेयरों की बड़ी डील हुई। और उसके बाद में फिर नौ बजकर उनतीस मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट थ्री वन की प्राइस से करीब sixty eight lakh ninety five thousand शेयरों की बड़ी डील हुई। और उसके बाद में फिर बारह बजकर एक मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से करीब ट्वेंटी लाख शेयरों की बड़ी डील हुई। और उसके बाद में फिर बारह बजकर दो मिनट पर ट्वेल्व पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से करीब एटीन लाख शेयरों की बड़ी डील हुई। फिर बाजार बंद होते थे तीन बजकर अट्ठाईस मिनट पर करीब ट्वेल्व पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से करीब नाइनटीन लाख शेयरों की बड़ी डील हुई। तो आज बहुत बड़ी बड़ी डील हुई है, कई दिनों के बाद करोड़ों शेयरों की डील हुई है। और ये इशारा है कि काफ़ी बड़ा रुझान लोगों का इस तरफ बढ़ चुका है और इसीलिए आज पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर दो पे आया स्टॉक। यहाँ पे अब बड़ी तेजी बन सकती है, इसमें आप निवेश बनाए रखें, इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर ले, ये आपको मालामाल कर सकता है। इन्होंने जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पेश किया बहुत ही शानदार है। यहाँ पे इनका जो रिवेन्यू है one point six two thousand crore भी निकल कर आया है, जहाँ पे seventy two point two six percent की हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली है। Net income thirty seven point six nine crore rupees की है, जहाँ पे one thirty two point one nine percent की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें बढ़त देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 2.33% है, जहाँ पे 118.65% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। तो बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट इन्होंने पेश किया है और काफ़ी समय के बाद कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है और इसीलिए स्टॉक तेज़ी से आगे बढ़ेगा।
यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ लगातार बढ़ रहा है। 85% बाय की कॉल है, 7% सेल की कॉल है, 8% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब आप देख लो 100 में से 93% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। तो ये स्टॉक तेजी से आगे बढ़ेगा। इस समय मौका है, आप इन्वेस्टमेंट कर ले, बिल्कुल कौड़ियों के भाव में मिल रहा है। जैसे कि आपको पता ही होगा 2008 में इसकी प्राइस 400 तक थी। अब जिस तरह से इस सेक्टर में तेजी बनेगी, जिस तरह से सरकार ने राहत के द्वार खोल दिए, ये स्टॉक जितने भी स्टॉक छोटे से पेनी स्टॉक बने हुए आने वाले समय मल्टी बैगर बन सकते हैं, क्योंकि suzlon energy के पास विंड पावर सेक्टर का बहुत पुराना अनुभव है। इस सेक्टर में बहुत सारी नई कंपनी आ गई है जिनके पास उतना एक्सपीरियंस नहीं, तब सुजलॉन के साथ में उनको मजबूरी में भी बिजनेस टाइप करने होंगे। तो ऐसे में suzlon energy का कारोबार तेजी से ग्रो करेगा, तो आप इसमें निवेश करके रखें, ये आपको मालामाल कर देगा। चलते हैं ऊर्जा ग्लोबल की तरफ। तो ऊर्जा ग्लोबल लगातार लोअर सर्किट लगा रहा है और जो मैंने आपको कहा था बिल्कुल वही हुआ। मैंने कहा था इसमें लोअर सर्किट का दौर लंबा चल सकता है, तो बिल्कुल वही हो रहा है। और काफ़ी समय पहले मैंने आपको लगातार प्रॉफिट बुकिंग के लिए बोला था, काफ़ी लोग तो इसमें से प्रॉफिट बुक करके निकल गए, वो तो बच गए, लेकिन कई लोगों को लालच रहा, वो अब सोचते हैं कि ये लगातार अपर सर्किट में चलेगा और वो फंस गए। और फिर कई बार ये होता है कि ब्लेम हमारे पे लगाया जाता है कि हमको लॉस हो गया, जबकि मैं आपको जो भी शेयर पिक करने के लिए कहता हूँ उसकी जांच जैसे उसकी प्राइस दुगना हो जाती है, मैं आपको तुरंत कह देता हूँ कि शॉर्ट टर्म मिड टर्म वाले आप प्रॉफिट बुक कर ले, क्योंकि आपकी बहुत कम समय प्राइस दुगना हो गई है, आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए जब कहते हैं तो, नहीं करते हो फिर फंस जाते हो। अब यहाँ पे लोअर सर्किट का जो दौर है वो 18 के आसपास खुलने की पूरी संभावना नहीं खुला तो फिर आप देख लो 15 के आसपास खुलने की संभावना होगी, ये मैंने आपको पहले भी कहा है। फिलहाल स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है, 33 की हाई बना के फिलहाल स्टॉक 19 पे आ चुका है। अभी फिलहाल जो है इसकी वॉल्यूम में अभी भी कमी है और वो है कि इशारा कि फिलहाल सर्किट नहीं खुल सकता है। देखें तो पिछले एक महीने पर इसका 49 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, वन वीक पहले 39 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था और कल इसका 18 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, लेकिन आज 10 लाख का ही वॉल्यूम हुआ। जो वॉल्यूम कम है ये इशारा है कि सर्किट फिलहाल खुलने की संभावना कम है, थोड़ा और स्टॉक नीचे जा सकता है। और ये सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो गिरावट भी हो रही है तो इसके पीछे वजह है रिटेल इन्वेस्टर जो लगातार अब माल बेचने की कोशिश कर रहे हैं। ये सबसे बड़ी विडंबना है। रिटेल इन्वेस्टर जब तेजी होती है तो अपना माल कभी नहीं बेचते हैं, लेकिन जैसे ही लोअर सर्किट लगने लगता है तो किसी भी हालत में वो निकलना चाहते हैं और इस समय यही हो रहा है और इसीलिए यहाँ पे स्टॉक में गिरावट है, वरना इतनी गिरावट की कोई संभावना नहीं बनती। तो जैसे ही ये स्टॉक संभलेगा फिर यहाँ पे तेजी की संभावना बनने लगेगी, फिर अपर सर्किट लग सकते हैं। थोड़ा धैर्य के साथ बने रहे, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.